छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव की 90 सीटों पर दो चरणों में 7 नवंबर और 17 नवंबर में वोटिंग की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। मतदान के नतीजे 3 दिसंबर को मतगणना के बाद जारी किए जाएँगे। इसके लिए सभी 33 जिला मुख्यालयों में तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। मतगणना के लिए प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के लिए 14 टेबलें लगाए गए हैं। डीडी न्यूज़ ने छत्तीसगढ़ संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नीलेश क्षीरसागर से खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने मतगणना की तैयारी पर विस्तार से जानकारी दी है।
छत्तीसगढ़ में दो चरणों में मतदान प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। तीन दिसंबर को मतगणना होगी। किस तरह की तैयारी है निर्वाचन आयोग ने की है, इस वक्त हमसे बातचीत करने के लिए संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नीलेश क्षीरसागर जी हैं, उनसे जानते हैं किस तरह की तैयारियाँ।
इसमें जो हमारा अभी काउंटिंग तीन तारीख को होना है, पूरी तैयारियाँ हो गई है। इसमें जो भी आवश्यक व्यवस्था है, ख़ास तौर पे वहाँ पे जो मतगणना के लिए व्यवस्था लगती है वो की गई है। हमारे सबसे महत्वपूर्ण रहता है कि मतदान करने वाले हमारे अधिकारी कर्मचारी और उनका ट्रेनिंग भी लगातार जिलों में जाके किया गया है, वो भी पूरे इसमें ट्रेंड है। इसके साथ साथ जो पोस्टल बैलेट ख़ास तौर पे I T P B S जो सर्विसेज के लोगों का यानी जो आर्म फोर्सेस वगैरह में उनके आ रहे हैं, वो लास्ट दिन तक आते रहेंगे, उनको भी जानकारी दे रहे हैं। तो इस तरह से पोस्टल बैलेट गणना की हो या बाकी गणना की तैयारी भी हो गई है। सिक्योरिटी के जो पूरी व्यवस्था है वो भी रखी गई है। ख़ास तौर पे जो भी पोलिंग पार्टीज़ के एजेंट्स आएँगे या बाकी अधिकारी कर्मचारियों को भी, जो भी गन्ना क्षेत्र है वहाँ पे मोबाइल या किसी तरह का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट अलाउड नहीं है, तो उस तरह की भी पूरी व्यवस्था की गई है।
कितने अधिकारी कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है?
इसमें हमारे निर्वाचन के तुलना में गन्ना में बहुत कम लोगों का ड्यूटी लगता है। हमारे यहाँ लगभग हर विधानसभा में डेढ़ सौ के लगभग कर्मचारियों की ड्यूटी लगी है और हर विधानसभा में के लिए लगभग 200 से 300 हमारे सुरक्षा कर्मचारियों का ड्यूटी लगा है। तो कुल मिला के ये कह सकते हैं हर विधानसभा में 500 लोगों का ड्यूटी इसके लिए लगा है।
सीसीटीवी कैमरे की व्यवस्था की गई है।
इसमें सीसीटीवी कैमरे की पूरी व्यवस्था पहले से की गई है। स्ट्रांग रूम से मतदान गन्ना जो हमारे रूम है वहाँ तक हमारे ईवीएम आएँगे, वो पूरा क्षेत्र सीसीटीवी के सर्विलेंस के अंदर है। इसके साथ साथ जो हमारा एक्चुअल गन्ना जहाँ पे जिस रूम में होती है वो भी 360 डिग्रीज के कैमरे वहाँ पे लगे हैं और वो भी सीसीटीवी के अंतर्गत रहेगा। और जो पूरे परिसर है उसमें भी किस तरह का लॉ एंड ऑर्डर ना हो तो उसको भी सीसीटीवी और वीडियोग्राफी के उसमें रखा गया है।
आप सुन रहे थे I S Neel Sagar ji को, जो तमाम तरफ से बता रहे थे कि तीन दिसंबर को जो मतगणना होनी है इसे लेकर निर्वाचन आयोग ने पूरी तैयारियाँ पूरी कर ली है। Somesh Patel, DD news, Raipur.
उल्लेखनीय है कि 3 दिसंबर को होने वाली मतगणना के लिए सारी तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। मतगणना स्थल पर रिटर्निंग ऑफिसर और सहायक रिटर्निंग ऑफिसर को भी मोबाइल रखने की इजाजत नहीं होगी।